मैं आस्था चाय पे चर्चा में आप सभी का स्वागत करती हूँ आज हम बात करेंगे लोक गीत और संगीत के बारे में जो इस्पेशली सरकुजा च्छतिसगड के बलराम फुर्जिले में प्रचलित है वैसे मुझे हमेशा से फोक आर्ट, डांस और फोक म्यूजिक, सॉंग आकरसित करता है इनकी धुन में मानों की मन के तार बजने लगते हैं और पैड थी रखने लगते हैं लोक संगीत का आधुनिक रूप तो सबको अच्छा लगता है इनको पार्टीस में लोक बजाना, इसके धुन में नाचना पसंद करते हैं लेकिन जो इनकी मदर है, जननी है, जहां से यह आया है उसको तो कम ही लोक जानना और सुनना पसंद करते हैं और इसके बारे में कम लोक जानते हैं ये ठीक वही बात हुई न कि हमें बड़ा पेड़ दिखाई दे रहा है पके वे फल भी हैं पर बीज का पता नहीं कुछ और पेड़ लगाने के लिए या नए तरीके से कल्टिवेट करने के लिए बीजों को बचाना क्या जरूरी नहीं है इस पर थोड़ा विचार कीजिएगा लेकिन विचार करते करते यह फोक सौंग भी सुन लेजिए उगे है चंदा उड़ बेतर या उगे है सूरज भी हन होगे मिला लागे है यार जो बात देखे जाबो मया लागे है मिला लागे है यार जो बात देखे जाबो मिला लागे है उगे है चंदा उड़ बेतर या उगे है सूरज भी हन होगे मिला लागे है यार जो बात देखे जाबो मया लागे है मया लागे है यार जो बात देखे जाबो अरे बसरा जे बाबा लाका तें चड़ाना जे ही चड़ाऊंगा तें तें चड़ाना धेरे लाग ही रुपिया काहां एतना पाना चोराया हूं दाई कर जनतें बताना बसरा बाला का तें चड़ाना जे तें चड़ाऊंगा तें चड़ाऊंगा धेरे लाग ही रुपिया काहां एतना पाना चोराया हूं दाई कर जनतें बताना रंगे हस्भक्ती मा तें का संगवारी दरसंबर तोरो धेयान होगे हो मिला लागे है यार जो बादे के जाबो मया लागे है रंगे हस्भक्ती मा तें का संगवारी दरसंबर तोरो धेयान होगे हो मिला लागे है यार जो बादे के जाबो मया लागे है रे इस गाने में गायक ने लोक गीत के माध्यम से बलरामपूर में इस्थीत बैगा जंजाती का पवित्र इस्थल बसराज कुअर और जोबा पहाड के बारे में बताया है कहते हैं कि सच्चे मन से इनके दर्शन करने से सारी इक्षा पूरी हो जाती है आपको यह गीत कैसे लगा हमें जरूर बताईएगा वैसे इस गाने के बाद इन लोग कलाकारों से बात जीत और इनका परीचे तो बनता है हमारे चाय पे चर्चा में हम आप सभी लोग कलाकारों का स्वागत करते हैं हम चाहते हैं कि आप अपना अपना परीचे दीजिए जै जोहार मैं विशाल मैं अपना परीचे आप लोगो दूँगा अपने मिजिशन गुरूप से ही और मेरे गुरूप की मिमर को भी सभी को मतलब परिषए कराओंगा ही लेकिन सबसे पहले अपना परिषए दूँ मेरा नाम है विचालुकमार, मैं गाता हूँ और मैं इस परड़ामपुर छेतर से ही हूँ हम लोग इस musical group में गाते भी हैं बजाते भी हैं और बहुत सारे कामों को करते हैं जैसे मूर्ती बनाना हो गया घर मिस्तिरी हो गया राज मिस्तिरी जिसको कहते हैं घर जोडते हैं यह सब कामों को और अतिधिक पेंटिंगों काम को भी करते हैं और हमारा जो काम है क्या पोलते हैंगे अपने चैत्रों में लाने के प्रयास में अलब प्रयास रत रहेंगे मैं संदीप कुमार भारती, तावला और मांदर वादक हूँ मैं बलरामपूर से हूँ और मेरा काम प्रेंटिंग भी करता हूँ और खेती किसानी भी करता हूँ मेरा नाम अरवींद कुमार वर्मा, मैं बलरामपूर से हूँ और मैं नाल बजाता हूँ और अभीकडेट में पढ़ाई करता हूँ और खेती गिरिष्टी करता हूँ मेरा नाम अनुज सुमन, मैं आरगन वादक हूँ और मैं चोटी मोटी मूर्ती कारे भी करता हूँ और मैं खेती गिरिष्टी भी में कारे करता हूँ मेरा नाम द्यधारी सोन्हा है मैं BAC Second Year में पढ़ाई करता हूँ और साथ साथ मैं लोक निरितिय में और नाटट और जहन मंजीरा वादे अंत्रा बजाता हूँ और मैं बलरामपूर से ही हूँ मुझे पता चला है कि आप लोगों ने अपने इस म्यूजिकल ग्रूप का कोई नाम भी रखा है तो मैं जानना चाहती हूँ कि आपके बैंड का नाम क्या है जोहार सरना मुजिकल ग्रूप बलरामपूर के नाम से हम लोग इसका नाम रखे है बहुत ही खुबसूरत नाम है जोहार का अर्थ भी मुझे पता है और सरना का मतलब भी पता है मुझे वैसे आप ये बताए कि आप सब एक साथ इकठा कैसे हुए या आप लोग दोस्त हैं साथ में पढ़ते थे या फिर गाओं में ही कोई मित्र गूरूप या मित्र मंदली के सदस से रहे हैं नहीं बताना चाहूंगा कि हम लोग कुछ कि श्कारण मवस मतलब एक टेनिंग पर गया वाड़ाप नगर तो वहीं से मेरे दो दोस्तों से परिच्छे हुआ और वहीं से मोग मतलब इस मतलब ग्रूप का मतलब संगठन करते करते मतलब आज बना चुक है, वहीं से हम लोग का मुलाकात हुआ, और मैं सोचा कि जब मैं गाता हूँ, एक डोलक बजाता है, डोलक नाल बजा लेता है, एक आरगन बजाता है, और एक मांदर वगरा बजा लेता है, जहांज बजाते हैं, और तबला भी बजाते हैं, तो मैं सोचा क्यो लक्ष पर रहेंगे बहुत खूब विशाल आपका उद्देश सच में बहुत अच्छा है कि आप लोक संगीत को गीत को आगे लेकर जाना चाहरे हैं और जहां तक ये सारे चीज हैं आज के डेट में लुक्त होते जा रहे हैं उनको संग्रक्षड की वैसी भी बहुत आवसकता है अच्छा विशाल आप हमें ये बताए कि लोक गीत से आप क्या समझते हैं जी मैं मैं बताना चाहूँगा लोक गीत लोक गीत या होता है जो लोक प्रचलित लोगों के माध्यम से गायना और शुन्ना जोगित गायी जाती है उसे लोक प्रचलित करते हैं ये कहें किसी पुराण या कहें इसे लिखा हुआ नहीं है इसको मानो कृत द्वारा इसको गाया जाता है जिस प्रकार से हम जानते हैं कि आज विख्या 36 गड़ में तीजन बाई जो कि बहुत प्रचिद हमानेता एक प्रतिस्ठान बेखती हैं जो कि जिनको सभी कुछ आनते हैं कि पांडवानी गायन में महारत हासर के जुकी जिनको की पदमस्री पदमुशी से समाइन किया गया ऐसे लोग गठाय होती है लोग गीत होता है उसी प्रकार से लोग गीत होता है जो कि जो कहीं लिखा नहीं होता है उसको बनाया जाता है लोग पर चली लोगों पर गाया जात कि लोग गीट के प्रटि हम लोग इससले आकरशित हुए शुको बताना चाहूंग वह देखते हैं आधुनिक जमाने में कि हमादोनीक छीजों का पनार है है लेकिन जो हमारे संस्कृत हमारा धरण और हमारी जो वाध्यॆंत्र रहे हैं लोग का लाय हैं उसको wipes पूलते जा रहे हैं अधुनिक गाने टकणिक है रही है जिसे मांदर होती है जहांज मंझीरा जुतनी भियते हैं जस गीत जवारा हो गया ये सब लोगीतों को भूलते जाते हैं आज हम लोग जहां पर वाध्यंतरों के द्वारा जस्गीत होती थी वहाँ पर डीजय बजती है और क्या का नहोता है इस कारण से हम लोग इसके प्रति आकरशन हुए ही कुई न हम लोग गीत के प्रती हम लोग इसको आगे पढ़ाएं जन जन तक पहुँचाएं कि लोग गीत होता क्या है जिसको भूले जा रहे हैं इस जमाने के तोर पर उसको हम लाना चाहते हैं लोग तक पहुँचाना चाहते हैं इसके बार में जाने है आप देख सकते हैं कि हमारे ये लोग कलाकार कितने multitasking and multi talented हैं अपनी जीवन की दोड़ भाग में ये संगीत के माध्यम से कैसे खुद में उर्जा लाते हैं ये तो इनहीं से जानना पोगा मुझे तो ऐसा लगता है कि इनकी रगों में ही संगीत बसा है लोग गीतों की विशेशता ही यही है कि यह मौखिक रूप से या ओरली ट्रांसफर होती है यह किसी व्यक्ती विशेश की रचना नहीं बलकि एक ग्रूप या कम्यूनिटी की रचना है आप अगर खोजेंगे तो यह पाएंगे कि इसकी रचना किसने की होगी यह साथ कभी मिल ही नहीं सकता लोग गीत, संगीत, समाज की धरोहर ही नहीं बलकि लोग जीवन का आइना है गाउं के लोग संगीत के माध्यम से आप उस ग्रामिड जीवन की जहांकी देख सकते हैं लोग संगीत का विशे कुछ भी हो सकता है जैसे खेती करना, जाती या गोत्र का गीत, किसी इस्थान के बारे में गीत, बच्चों का गीत, तेवहार या समाजिक नियमों का गीत, देवी देवतां या हसी ठीठोली के गीत एक खास बात यह भी है कि लोग गीतों का इसकी पहली पंक्ति निर्धारित होती है और अन्य पंक्तियों का निर्धारण इनकी लैपर होता है, है न यह खास बात, तो चलिए हम एक और गाना सुनते हैं आज लोग गीत के प्रति आकरशित होते हुए हम अपने सरगूजा छेतर से एट कर अपना सुरज पूर जीलाम जाते हैं जहांपर साराज़व धाम है, उसके प्रति माता के सुन्दर सी एगर जस गीत कहा जायतो भी या फिर जस सिवा गीत कहा जायतो भी, तो इसी के संदर में यो गीत है इस पर सारा सुर्व माता का वर्णन है उनका और उनका भजन है इसके बारे हम लोग सुनते हैं और जानते हैं कि इस भजन में क्या भाजा रहा है माता के कई रूपों का दर्शन उसमें होता है और माता के भक्त कैसे जाते हैं द्वार पर और माता उनको कैसे ब कर दो झाल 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 झाल